Welcome back. 10th के बाद से कई स्टूडेंट साइंस स्ट्रीम को लेकर काफ़ी कंफ्यूज रहते हैं, लाइक पीसीएम, पीसीबी और पीसीएमबी में से कौन सी सब्जेक्ट चूज करनी चाहिए इसको लेकर के, या इन सारे सब्जेक्ट को चूज करने के बाद से जब आपका 12th कंप्लीट होता है तो उसके बाद से कौन से सब्जेक्ट्स आपको पढ़ने चाहिए उसको लेकर के। इन सारी चीज़ों के बारे में इस वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे। तो हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Rudra Mayank Tripathi और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं साइंस स्ट्रीम के बारे में। इससे पहले दो वीडियो आ चुकी है जिसमें हमने बात करी है आर्ट्स और कॉमर्स के बारे में। तो अगर आप आर्ट्स और कॉमर्स को लेकर के आगे बढ़ना चाहते हो तो वो वीडियो जरूर देखो और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना। इससे रिलेटेड अगर आपको कोई भी क्वेरी होती है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो, या इसके अलावा आप मुझे फेसबुक या इंस्टाग्राम पे भी टेक्स्ट कर सकते हो। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो बेसिकली ये जो वीडियो होने वाली है वो दो फॉर्मेट पे चलेगी। पहले में हम बात करेंगे सब्जेक्ट्स के बारे में, दूसरे में बात करेंगे करियर ऑप्शंस के बारे में। सब्जेक्ट के बारे में हम तीनों स्ट्रीम को लेकर के आगे बढ़ेंगे, लाइक पीसीएम और पीसीबी और पीसीएमबी को लेकर के। उसमें एक चीज़ और मैंने ऐड करी है पीसीए, फिजिक्स केमिस्ट्री एग्रीकल्चर। इसके बारे में बात करते हुए हम आगे बढ़ेंगे। सब्जेक्ट्स में हम बात करेंगे स्पेशली कंपल्सरी सब्जेक्ट्स के बारे में और ऑप्शनल सब्जेक्ट्स के बारे में, राइट। उसके बाद से करियर ऑप्शंस पे हम बात करेंगे कोर्सेज के बारे में और जॉब एंड career Opportunities के बारे में, राइट। इन सारी चीज़ों के बारे में इस वीडियो में हम डीपली बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम चलते हैं सब्जेक्ट्स के ऊपर, राइट। तो सबसे पहले हमारा आता है पीसीएम, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स। अच्छा, इसमें सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन क्या होती है कि अधिकतर स्टूडेंट्स इस बात को लेकर कंफ्यूज होते हैं कि मुझे पीसीएम सेलेक्ट करना चाहिए या पीसीबी, राइट। तो आ, ये एक काफ़ी कॉमन क्वेश्चन है। अगर आपका पीसीएम यानी मैथमेटिक्स अगर आपका सही है, 10th में, एट्थ में, सेवन्थ में अगर आपका मैथमेटिक्स सही रहा है तो आप मैथमेटिक्स के साथ आगे बढ़ सकते हो, और अगर आपका बायो सही रहा तो आप बायो के साथ आगे बढ़ो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। पर हाँ, अगर आपका मैथमेटिक्स कुछ हद तक ठीक है, बढ़िया है, तो मैं सजेशन दूंगा, मैं सजेस्ट करूंगा आपको कि आप मैथ के साथ आगे बढ़ो। बात करते हैं अगर पीसीएम के बारे में, तो पीसीएम में आपको पहला आता है फिजिक्स, दूसरा आता है केमिस्ट्री, तीसरा आता है मैथमेटिक्स। ये तीन सब्जेक्ट्स आपको मिलते हैं। ये तो आपके कंपल्सरी सब्जेक्ट्स हैं। इसके बाद से जो लैंग्वेज सब्जेक्ट होता है ये भी आपका कंपल्सरी सब्जेक्ट होता है। इसमें आपको चूज करना होता है इंग्लिश, हिंदी या रीजनल लैंग्वेज। इंग्लिश हिंदी इसलिए मैं बोल रहा हूँ क्योंकि कई स्टूडेंट्स जो होते हैं वो इंग्लिश मीडियम से होते हैं, कई स्टूडेंट्स होते हैं हिंदी मीडियम से होते हैं। सीबीएसई में भी ये प्रोवाइड किया जाता है हिंदी या इंग्लिश, बिहार बोर्ड में भी प्रोवाइड किया जाता है, यूपी में भी प्रोवाइड किया जाता है। ये अधिकतर स्टेट बोर्ड में ये होते हैं, प्लस सीबीएसई या जिस बोर्ड से भी हो आपको मिल जाता है। इसके अलावा आपको ऑप्शनल सब्जेक्ट की बात करें तो ऑप्शनल सब्जेक्ट में economics, agriculture, architecture, information practices, computer science, psychology, fine arts, physical education देखने को मिल जाता है। इसके बारे में बात करते हुए चलते हैं, राइट। सबसे पहले बात करते हैं इकोनॉमिक्स की। तो इकोनॉमिक्स के बारे में मुझे नहीं लगता आपको ज़्यादा कुछ बताने की जरूरत है, आप 10th में पढ़ के आए हो इकोनॉमिक्स। एग्रीकल्चर जो सब्जेक्ट होता है वो स्पेशली आपके फील्ड वर्क से रिलेटेड होता है, जिसमें आपको पैडी, वीट, इन सारी चीज़ों के बारे में पढ़ाया जाता है, जितने भी क्रॉप्स आते हैं उसके बारे में इसमें पढ़ाया जाता है। इसके बाद बात करते हैं आर्किटेक्चर के बारे में, राइट। आर्किटेक्चर होता है आपका प्लानिंग, कंसल्टिंग, बिल्डिंग से रिलेटेड ये सारी चीज़ें होती हैं। ये चीज़ हो गई। इन्फॉर्मेशन प्रैक्टिसेस और कंप्यूटर साइंस, ये दोनों एक टाइप से कंप्यूटर के पार्ट्स है, कंप्यूटर के सब्जेक्ट्स हैं। तो अगर आपको कंप्यूटर में इंटरेस्ट है तो इनके साथ आगे आप बढ़ सकते हो। साइकोलॉजी की बात करें तो this is the scientific studies of mind. आपके बिहेवियर के बारे में इसमें बताया जाता है कि कैसे कोई एक्ट करता है, स्पेशली एक्ट के ऊपर है।
कि आप किस ऐसे एक्ट करते हो, आप एंगर के टाइम या एंगर मैनेजमेंट कोर्सेज आते हैं, ये सारे इसी से रिलेटेड आते हैं, साइकोलॉजी से रिलेटेड। फाइन आर्ट्स में आपको स्पेशली डांसिंग, फिल्मिंग, म्यूजिक, इन सारे चीज़ों से रिलेटेड होता है। तो उसके बाद आपको मिल जाता है फिजिकल एजुकेशन। ये बात हुई आपको पीसीएम से रिलेटेड। अब पीसीबी की बात करते हैं, राइट। पीसीबी में आपको मिल जाता है फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और लैंग्वेज सब्जेक्ट। वही चीज़ है यहाँ पे भी फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स, उसके साथ आपको एक बायो ऐड हो जाता है, मैथ हट जाता है। तो इसमें अगर आपकी बायो अच्छी है तो आप बायो के साथ आगे बढ़ सकते हो। इसमें लैंग्वेज सब्जेक्ट में वही इंग्लिश, हिंदी और रीजनल लैंग्वेज आपको मिल जाती हैं। इन सारी चीज़ों के अलावा आपको ऑप्शनल सब्जेक्ट्स में एक मैथमेटिक्स मिल जाता है, बायोटेक्नोलॉजी मिल जाती है, एग्रीकल्चर मिल जाता है, इकोनॉमिक्स मिल जाता है, साइकोलॉजी मिल जाती है, होम साइंस मिल जाती है, फिजिकल एजुकेशन मिल जाती है। वही चीज़ है सेम टू सेम। अगर आप इसको साथ लेके आगे बढ़ सकते हो तो मैथमेटिक्स को मैं यहाँ पे फिर से बोलूँगा, अगर मैथमेटिक्स को आप लेके बढ़ सकते हो तो आप आराम से लेके बढ़ो और आपकी हो जाएगी P C M B, right. P C A यहाँ पे एक चीज़ है फिजिक्स, केमिस्ट्री, एग्रीकल्चर। अगर आप एग्रीकल्चर के साथ आगे बढ़ना चाहते हो तो आप एग्रीकल्चर के साथ भी डायरेक्टली आगे बढ़ सकते हो। एग्रीकल्चर में एक स्पेशली होती है, इसकी अपनी एक कोर्सेज होती हैं जिसमें agriculture engineering, agriculture statistics, agriculture से रिलेटेड जितनी भी पढ़ाइयाँ होती हैं उसमें कराई जाती हैं, एग्रोनॉमी, सॉइल साइंस, इस सारी चीज़ें उसमें एक अपने ही एक प्रॉपर कोर्सेज होती हैं एग्रीकल्चर की, राइट। इसके बाद आता है हमारा कैरियर ऑप्शंस। कैरियर ऑप्शंस में सबसे पहले बात करेंगे हम लोग कोर्सेज के ऊपर, उसके बाद बात करेंगे जॉब एंड करियर अपॉर्चुनिटी के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं प्रोफेशनल कोर्सेज के ऊपर, जिसमें 12th के बाद जो आपको देखने को मिल जाती है। पहले बात करेंगे हम लोग मैथमेटिक्स ग्रुप में, सॉरी पहले हम लोग बात करेंगे मैथमेटिक्स ग्रुप में, दूसरे में बात करेंगे हम लोग बायोलॉजी ग्रुप में। तो सबसे पहले बात करते हैं मैथमेटिक्स ग्रुप में कौन कौन से कोर्सेज मिल जाते हैं। सबसे पहले आपकी आती है मर्चेंट नेवी और डिफेंस। डिफेंस में एनडीए आपको मिल जाता है, national defence academy. Merchant navy के कोर्सेज कराई जाती हैं, वो भी होती है। एयर फोर्सेस के एक्स वाई ग्रुप मिल जाते हैं, सीडीएस मिल जाती है, ये आपको आफ्टर ग्रेजुएशन मिलती है। सीडीएस, सीडीएस का फुल फॉर्म होता है कंबाइंड और डिफेंस सर्विस, इस ये भी आपको मिल जाती है। एनडीए की खासियत ये है कि जब आप एनडीए का पेपर देते हो, काफ़ी टफ पेपर होती है, स्पेशली यूपीएससी के द्वारा ये कराई जाती है। तो जब आप एनडीए की पेपर देते हो तो वहाँ से जो फिल्टर होकर ऑफिसर्स निकलते हैं वो तीनों डिफेंस में भेजे जाते हैं। जो तीन हमारे डिफेंसेस हैं, एयर फोर्सेज, नेवी और अपना ये इंडियन आर्मी, इन सारे में यहाँ से फिल्टर होकर जाते हैं। उसके बाद से मर्चेंट नेवी, ये भी काफ़ी शिपमेंट से रिलेटेड है। ये air force X Y group, ये आपको एयर फोर्सेस के एक स्पेशल एग्जाम्स होते हैं उससे रिलेटेड है। सीडीएस होते हैं वही कंबाइंड डिफेंस सर्विस के लिए इसमें एग्जाम्स कराए जाते हैं। तो यहाँ पे थोड़ा सा मैथमेटिक्स आपको काफ़ी हद तक फ़ायदेमंद साबित हो सकती है अगर आप मैथ से आते हो तो, मैथ बैकग्राउंड से आते हो तो। इसके अलावा बात करते हैं इंजीनियरिंग कोर्सेज के बारे में, तो इंजीनियरिंग में दोनों को चीज़ें मिल जाती हैं आपको, बैचलर्स डिग्री के साथ भी, डिप्लोमा के साथ भी, आपको सर्टिफिकेट के साथ आपको इतने सारे कोर्सेज मिल जाते हैं। आप इसको मतलब पॉज करके देख लेना, क्योंकि इसमें अगर मैं सबको एक एक करके एक्सप्लेन करता चला गया तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। ऑलरेडी ये वीडियो लंबी होने वाली है क्योंकि इसमें दो ग्रुप ऐड हो गए, मैथमेटिक्स और बायोलॉजी। आप लोग इसको पॉज करके एक बार देख लेना। और हाँ, इसमें मैंने एक एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग से रिलेटेड एक वीडियो बनाई हुई है। अगर आप एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग में इंटरेस्टेड हो तो आप जाके सिंपली चैनल को स्क्रॉल करके देख सकते हो, या आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी।
इस वीडियो के बाद आप उसे भी देख सकते हैं। इसके बाद आता है science कोर्सेज विथ मैथमेटिक्स। ये सारे कोर्सेज आपको देखने को मिल जाती हैं, जिसमें BSc agriculture, BSc horticulture मिल जाती है। इसके ऊपर भी मैंने एक वीडियो बना रखी है, सेपरेट वीडियो, दोनों के ऊपर आप जा चाहो तो जाके देख सकते हो, इसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इसके बाद forestry, BSc forestry, IT, computer science, chemistry, mathematics, physics, ये सारे कोर्सेज क्या हैं, ये स्टार्टिंग से ही चले आ रहे हैं, आप लोगों ने जरूर सुना होगा। इसके बारे इसके बाद आपका मिल जाता है hotel management, electronics, electrical, electronic and communication, biotechnology, ये सारे कोर्सेज आपको सिंपली टॉप फॉर्म में आपको मिल जाते हैं। B C A, B A courses, B com courses भी, बी ए कोर्सेज भी इसमें आपको मिल जाते हैं। इसके बाद आता है हमारा लॉ कोर्सेज। लॉ कोर्सेज में B S C L L B, B tech L L B, B com L L B और B B L L B मिल जाती है। ये जो है स्पेशली ये पाँच साल के कोर्सेज होते हैं। बीएससी के साथ अगर आप इंटीग्रेटेड कोर्सेज करके चलते हो तो ये फाइव इयर्स के कोर्सेज होते हैं दोनों मिला के। इसके बाद से मैनेजमेंट कोर्सेज आ जाते हैं, जिसमें आपको B B A, B M S, integrated B B A, M B A five year की ड्यूरेशन की ये प्रोग्राम होती है, B H M, bachelor of hotel management, retail management जैसे कोर्सेज देखने को मिल जाते हैं। इसके बाद से एक बी फार्मेसी भी मिल जाती है, ये शायद मुझे नहीं लगता ये मिलती होगी, एक बार इसके बारे में श्योर हो लेना जाने से पहले। इसके बाद हम बात कर लेते हैं other bachelor's degree and diploma courses even from other streams. इसमें आपको वही बी कॉम मिल जाती है, बी सोशल वर्क मिल जाता है, मास कम्युनिकेशन एंड जर्नलिज्म मिल जाता है, एनिमेशन एंड मल्टीमीडिया मिल जाती है। एनिमेशन आजकल काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, डिमांडिंग भी है। परफॉर्मिंग आर्ट्स मिल जाते हैं, लैंग्वेज कोर्सेज मिल जाते हैं, फॉरेन लैंग्वेजेस भी मिल जाते हैं, लाइक फ्रेंच, जर्मनी टाइप के अगर जो लैंग्वेज होते हैं, अगर आप जाना चाहते हो तो वो करके आगे बढ़ सकते हो। खैर डिप्लोमा भी, डिप्लोमा में आपको रिटेल मैनेजमेंट जैसे कोर्सेज मिल जाते हैं, एजुकेशन टेक्नोलॉजी जैसे कोर्सेज मिल जाते हैं, होटल मैनेजमेंट मिल जाती है, फायर सेफ्टी एंड टेक्नोलॉजी जैसे कोर्सेज मिल जाते हैं, film making and video editing मिल जाती है। ये सारे कोर्सेज जो हैं वो आपको after 12th मिल जाते हैं science के बाद से। इसके बाद आता है education training courses. Education training courses में वही ट्रेडिशनल कोर्सेज जो है, B L Ed, diploma in elementary education, B P Ed, primary teachers training courses type के कोर्सेज आपको मिल जाते हैं। अगर आपको एजुकेशन में अपना करियर बनाना तो आप इसके साथ आगे जा सकते हो। बायोलॉजी ग्रुप की बात करते हैं, बायोलॉजी ग्रुप कोर्सेज की बात करते हैं तो medicine, dental science, Ayurveda, homeopathy, B pharmacy, pharm D, B A S L P, bachelor of bachelor of physiotherapy, bachelor of occupation therapy, ये सारे कोर्सेज आपको मिल जाते हैं। इसके बाद science ग्रुप से जो अगर आप निकलते हो, science ग्रुप से अगर आप निकलते हो बायो के साथ, तो ये सारे कोर्सेज आपको देखने को मिल जाते हैं। Biochemistry, biology, physics, chemistry, environmental science, इससे रिलेटेड काफ़ी सारे सब्जेक्ट्स मिल जाते हैं। एग्रीकल्चर इवन यहाँ पे भी मिलता है और यहाँ पे आपको हॉर्टिकल्चर भी मिलता है, जेनेटिक्स भी मिलते हैं। ये सारे कोर्सेज जेनेटिक्स हुए, हॉर्टिकल्चर हुई, या ये एग्रीकल्चर हुई, या ये फिशरी साइंसेस हुए, फिशरी साइंसेस हुई, ये सारे जो सब्जेक्ट्स हैं ना वो एग्रीकल्चर से रिलेटेड है। ये एग्रीकल्चर सेक्शन में आते हैं, इसके लिए आपको आई सी आर बी पेपर कराती हैं। तो इसके बारे में अगर आपको ज़्यादा जानना हो तो आप कमेंट में भी टेक्स्ट कर सकते हो, तो आप कमेंट कर सकते हो या आप मुझे सिंपली सोशल साइट पे आप टेक्स्ट कर सकते हो एनी टाइम। मैं इसके बारे में वीडियो बना दूंगा आने वाले टाइम में अगर आप करते हो तो। इसके बाद से यहाँ पे 12th के कुछ कोर्सेस है, उसके साथ जॉब प्रोफाइल और career Opportunities है जिसके बारे में हम बात करते हुए चल देंगे। बी या B tech, bachelor of engineering या बी टेक के साथ आपको कुछ कोर्सेज मिल जाते हैं, जैसे computer science engineering, civil engineering, electrical engineering, aeronautic engineering, mechanical engineering, ऑटोमोबाइल्स इंजीनियरिंग। अच्छा, एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग क्या होता है? एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग क्या होता है? स्पेशली इसमें एरोप्लेन से रिलेटेड स्टडीज़ कराई जाती हैं इसमें। और एक टाइम में ये मेरा फेवरेट हुआ करता था, दैट्स वाई. खैर आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं bachelor of architecture. Bachelor of architecture में आपको architecture, interior designing, architecture designing, architecture engineering, architecture draftsman type के कोर्सेज मिल जाते हैं। बीएससी साइंस में आपको साइंटिस्ट, बीएससी साइंस में आपको scientist, biotechnologist, teaching, government jobs type के जॉब्स मिल जाते हैं। डिफेंस सर्विसेज मिल जाती हैं। डिफेंस सर्विसेज की यहाँ पे एक प्रॉफिट ये होती है कि अगर आप मैथमेटिक्स से आ रहे हो तो आपको थोड़ी सी ना वो फ़ायदेमंद साबित हो जाती है। अगर आप बेसिकली अगर आप बायो से भी आते हो तो भी आप डिफेंस में जा सकते हो एज अ डॉक्टर, राइट, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। एज अ डॉक्टर आप उससे भी आ सकते हो बायो से। उसके बाद आता है B C A, I T and software courses like software developer, software engineer, computer programmer के तौर पे आप जॉब कर सकते हो, web designer, developer, web designing and development, database administration के टाइप में आप जॉब कर सकते हो। उसके बाद आता है B S C I T and software, या I T designing, system designing, database manager, database security professional जैसे कोर्सेज आपको मिल जाते हैं, आई मीन जॉब्स मिल जाते हैं। एम बी एस के बाद M D M S, diploma, clinical researcher, master in health administration आप टाइप में जा सकते हो। Post basic B S C nursing की बात करते हैं, clinical nursing, public health nursing type के जॉब्स आपको मिल जाते हैं। उसके बाद बैचलर ऑफ फार्मेसी की बात करें तो research and development, clinical research association, higher education lecturer, science writer E T C आपको जॉब्स मिल जाते हैं। स्पेशली इसमें कम ही गवर्नमेंट जॉब इंक्लूडेड है, इसमें अधिकतर इसमें प्राइवेट सेक्टर इंक्लूडेड है। इन सारी चीज़ों के अलावा अगर आप चाहो तो आने वाले टाइम में गवर्नमेंट जॉब के लिए भी अप्लाई कर सकते हो, अगर आपका बैकग्राउंड गवर्नमेंट जॉब टाइप पाने का है तो। अगर आप चाहते हो गवर्नमेंट जॉब पाने का तो उसके बाद से उसकी तो अलग प्रिपरेशन होती है, तो आप करके आगे बढ़ सकते हो। ग्रेजुएशन लेवल की जितनी भी आप एग्जाम देना चाहो आप दे सकते हो गवर्नमेंट जॉब में, राइट। इन सारी चीज़ों के अलावा अगर आपको कोई क्वेरी होती है तो आप मुझे यहाँ पे टेक्स्ट कर सकते हो एनीवेयर, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर या कमेंट बॉक्स में डाल देना। तो thanks for watching, keep supporting, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।